नमस्कार मित्रों, आप सभी दोस्तों का स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल मेडिसिन जानकारी में। इससे पहले कि दोस्तों दवाई की जानकारी पाना चाहते हैं तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Arofenac P tablet का रिव्यू करेंगे। तो आप किन किन बीमारी में इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं, डोज क्या है, साइड इफेक्ट क्या है, उसके बारे में हम पूरे विस्तार से जानेंगे। तो ये दस टैबलेट की स्ट्रिप आपको किसी भी मेडिकल केमिस्ट पे मिल जाएगी। एमआरपी की बात की जाए तो फोर्टी फाइव रुपये इस टैबलेट की एमआरपी है। और इस दवा को मार्केट करता है Aaron life link L L P द्वारा मार्केट किया जाता है। और इसमें सॉल्ट मिलाया गया है aceclofenac hundred M G and paracetamol तीन सौ पच्चीस एम जी सॉल्ट मिलाया गया है। तो जान लेते हैं किन किन बीमारी में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। तो अगर आपको मांसपेशी में दर्द है, जोड़ों का दर्द, बदन दर्द, घुटनों का दर्द है, मोच आ गई है, शरीर में सूजन आ गई है, नसों का अकड़ना, बुखार आना, सिर दर्द, कमर का दर्द है, गठिया का दर्द, दांतों में दर्द रहता है, ऑस्टियोआर्थराइटिस की समस्या है, चोट लगने के बाद होने वाला दर्द, तो ऐसी दोस्तों ऐसी कंडीशन में इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। तो जान लेते हैं इस टैबलेट के डोज के बारे में। तो डोज रहता है एक एडल्ट व्यक्ति को एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद लेना है। इस टैबलेट को लेने के बाद कुछ साइड इफेक्ट नज़र आ सकते हैं, जैसे कि पेट में दर्द होना, लाल चकत्ते, मतली उल्टी होना, कब्ज बनना, सीने में जलन, चक्कर आना। इस टैबलेट को लेने के बाद ऐसे कुछ साइड इफेक्ट नजर आए तो एक बार आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। आप पहले से किसी भी प्रकार की मेडिसिन या कोई भी दर्द की दवाई खा रहे हैं तो इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। प्रेगनेंसी महिलाएं, स्तनपान कराने वाली महिलाएं इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी आपको कैसी लगी, हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you, धन्यवाद।